दोस्तो ये वीडियो है जामिया ओनलाइन फॉर्म अप्लाई डेट का यानि जामिया में फॉर्म अप्लाई करना है इस साल 2020 से 2021 के लिए तो लास्ट डेट कव है दोस्तो ये वीडियो बनाने के क्या जरुवत पड़ी है देख सकते हैं इस वीडियो में ये वीडियो इसलिए बनाया हूँ कि बहुत सारे कानिडेट्स हैं, वैसे मैं सिर्फ सैंपल लिया हूँ, ऐसे बहुत सारे लोग कमेंट्स करके मुझसे पूछ रहे थे कि फॉर्म अपलाई का डेट क्या है, दोस्तो एक तमन्ना सिदिकी जी है, तमन्ना सिदिकी जी लिख रहे हैं, सर क्लास 11 साइ या नहीं, आदीबा परवीन है, जो पूछ रहे हैं, सर बीट की लास डेट 15 अप्रिल को हो गई है, दोस्तो मुहमद नूर आला में पूछ रहे हैं, लास डेट के बाद अपलाई होगा या नहीं होगा, कामिनी मिश्रा जी है, कामिनी मिश्रा जी पूछ रहे हैं, डेलेट परवीन, सबीना शेक, कामिनी मिश्रा मुहमद दूर आरम, हमेंदर कुमार, इसके अलावा अब्दुल आलम त्यागी है, अब्दुल आलम त्यागी जी कह रहे हैं कि सर्जामिया के बीटे का फॉर्म के लास्ट डेट क्या है, अन्नु मोडर्न है, अन्नु मोडर्न ये कह रह हैं मेंचन ना करें मेल पे नंबर भेजा करें ऐसे डारेक्ट आप नंबर देते हैं तो इट्स वेरी अलिलीगल और कम्यूनिटी गाइडलाइन्स के खिलाफ है और दूसरे लोग आपको परिशान कर सकते हैं आज कल ओटीपी भी आता है नंबर पे और नंबर का डुप्लिकेट भी बन जाते हैं तो नंबर आप कमेंट में ना करें आप नंबर मुझे इमेल कर सकते हैं इमेल का आईडी जो है वो है इंडिया.tbit.gmail.com इस पर आप मेल कर सकते हैं इंडिया.tbit.channel.gmail.com पर आप मेल कर सकते हैं तो दोस्तों ओनलाइन फॉर्म का लास्ट डेट कब है फ्री माइंड है पूच रहें क्लास 11 साइंस के एक्जाम 12 अप्रिल को है सर एड्मिट कार्ड 10 अप्रिल को तो दोस्तों ये सारे कोशन के जबाब इस वीडियो में दूंगा अगर आप मेरे चनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लिजेगा लाइक भी जरूर कर दीजेगा अपने फैमिली फ्रेंड्स, रिलेटिप्स और अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर भी किजेगा मैं इसमें लिखा है कि कोईट कोरोना वाइरस के वज़ा से ओनलाइन फिलिंग का जो एड्मिशन फॉर्म था सारे कोसिल्स के युनिवर्सिटी के इंकलूडिंग युनिवर्सिटी स्कूल्स के एक्स्टेंड किया जा रहा है 15 अप्रिल तक यानि 15 अप्रिल तक आप फॉर्म तो जिन्होंने कोशन किया था कि क्या फॉर्म आएंगे फॉर्म तो आचुका है लास्ट डेट भी खतम होने के थे लेकिन फॉर्म का जो डेट है उक्स्टेंड हो गया है तो जो कह रहा है कि फॉर्म क्या आएंगे उनके लिए मैं बता देना चाहता हूं कि फॉर्म आचु मिल गया है 15 अप्रिल तक आप अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि यहां साफ सब लिका है कि युनिवर्सिटी इंक्लूड किया जा रहा है मतलब प्लस किया जा रहा है युनिवर्सिटी प्लस इस्कूल्स दोनों को आइड किया जाता है यह दर इनुवर्सिटी है यहां पे लिए यह जो चानल है, षख करफुड है, लोग जतना करफ्यूय के दिन है, आप लोग जितना घर पे रहेंगे, उतना सेफ रहेंगे, माँचि?", बाहर निकलेंगे, कोई फादा नहीं है, और धीरे दिरे मामला शांत हो जाएगा जैसे चाइना में बहुत ज्यादा हमारी था वहां पे खतम हो रहा है बहुत लोग ये कोशन पूछ रहे हैं कि कब एक्जाम होंगे एक्जाम के लिए मैं सेपरेट वीडियो बनाऊँगा कि कब एक्जाम होंगे वैसे मैंने गेस किया था कि प्रिश देट आएगा उसके लिए वीडियो मैं बनाऊँगा जैसे भी नोटीस आती है जितना जल्दी नोटीस आती उतना जल्दी मैं वीडियो बना के आपको मैं परोसूंगा बस आपको सब्सक्राइब करना होगा और बिल आइकन को प्रेस करना होगा मोटा मोटा मोटी इस वीडियो के यही है कि 15 अप्रिल तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, आप याद रखे हैंगा 15 अप्रिल तक, अब आपके मन में एक और कोशन आता है कि एडिट करने का उप्शन कब ओपन होगा, तो जब भी लास्ट डेट होता है फॉर्म अप्लाई करने का उसके बा देते हैं, तो 16 अप्रिल से लेके 20 अप्रिल तक, आप फॉर्म को एडिट कर पाएंगे, यह मेरा गिस है, यह नोटिस नहीं है, यह वाला जो वाक्स में है, यह गिस है, वैसे 15 अप्रिल तक फॉर्म अप्लाई करिएगा, उसके बाद जो एडिट करने का उप्शन आएगा 16 अप्रिल से लेके 20 अप्रिल के 20 में आएगा, और एक्जाम का जो मुझे आशा है, ऐसे मैं सेपरेट वीडियो बनाऊँगा, मुझे आशा है कि मई जून के आसपास तो एक्जाम होने के चांस है, लेकिन अभी बहुत कम है, तो exactly क्या अभी नोटिस आएगी, मैं थोड़ आसा फीड़ लेके जो गॉवर्मेंट्स ऑफिशल है, सेंट्रल गॉवर्मेंट्स, स्टेट गॉवर्मेंट्स क्या कह रहे हैं, जैसे दिल्ली में क्या है कि सेंट्रल गॉवर्मेंट्स की नोटिफिकेशन होती है, और स्टेट गॉवर्मेंट्स में मोधी जी है, और स्टे इम्यू, आइपी, अमबेटकर उनिवसिटी, यह सारे वीडियो बनाता हूं, तो दिल्ली, सरकार, और यूपी सरकार, और सेंटर कोमेंट्स के गाइड लाइन से आपको चलता है, कहने का मोटा मोटी ताहती पर यह है कि 15 अप्रिल तो फॉर्म अपलाई कीजिए, उसके बाद एडिट करने का उप्शन आता है, एडिट कीजिए, उसके बाद मैं आपको लास्टेट बताता हूं, मतलब डेट यह बताता हूं कि कब तक आपका एक्जाम होने की चांसे है, लास्टेट तो पंदर अप्रिल है, तो दोस्तों वीडियो पसंद आ है, तो लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं है, तो सब्सक्राइब कीजिएगा, और जो भी दोस्त कमेंट करना चाहते है, कमेंट बेहीं चक किजिए, क्योंकि जैसे कमेंट करेंगे, आपको बेस्ट कमेंट्स मैं आपको लेके आऊंगा, जैसे तमना सिद्धिकी जी का बहुत बहुत धन्यवाद, पढ़ के उसके बाद एक वीडियो बना के आपके पास लाओंगा, और इस वीडियो में आपको चांस होगा, आपको खुद की आने का, खुद के इमेज बनाने का, खुद की पहचान बनाने का देश में, आपको लाखों हजारे लोग मेरे वीडियो को देखते हैं, आपका नाम आएगा, आप खुश होंगे, मोटिवेट होंगे और आपका एक्जाम भी निकलेगा, आप जब खुश होंगे तो पढ़ाई भी अच्छा करेंगे और आपका मोटिवेशन भी बढ़ेगा, तो comment आप जरूर कीजिएगा comment से, माध्यम से बताईएगा कि जो आपके मन में डाउट है, मन में नहीं रखिएगा मन का जो डाउट है, मेरे को बताईएगा मैं उस डाउट को क्लियर करूँगा मन में रखने से ना अंदर tension बहुत ज़्यादा होती है, hypertension होती है उस tension को reduce किजिए क्योंकि examination के point of view से और आपका health के point of view से अपने अंदर बातो को रखना सही ने, बातो को बताईए दुनिया को कमेंड करते हैं, लाखों लोग देखते हैं reply भी करते हैं, जैसे आदीबा परवीन जी ने कमेंड किया है तो reply सभीहा शेग जी ने किया है आदीबा परवेन की कमेंट को रिपलाई सभीहा शेख जी ने किया और बहुत लोग कमेंट का रिपलाई करते हैं पढ़ते हैं, मैं भी पढ़ता हूँ, मैं भी रिपलाई करता हूँ इसलिए तो वीडियो बनाया हूँ तो दोस्तों हमेरे यान के फिर मिलेंगे चलते चलते तब तक यो टेक गूड केर अफ योसल्फ, जय हिंद, जय जामिया